हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फिफ्थ अगस्त से लेकर इलेवेंथ अगस्त तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कोई चीज़ आपको हर्ट कर सकती है, कोई चीज़ थोड़ा सा मायूस, थोड़ा सा परेशान आपको कर सकती है। अब इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। होता है ना कभी-कभी जिस तरीके से हमने ये वीक प्लान किया उस तरीके से चीज़ें नहीं जा रही हैं, यानी कि हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही हैं, या फिर किसी सिचुएशन से, इंसान से, सर्कमस्टांसेस से हमारी कुछ एक्सपेक्टेशंस थी और उस हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही हैं। And at the end of the day Aries, अगर आप थोड़ा सा भी पॉज करके एनालाइज करेंगे आपको समझ में आएगा कि हर्ट सिर्फ और सिर्फ हम तभी होते हैं जब हमारी एक्सपेक्टेशंस नहीं पूरी होती हैं। तो अगर इस वीक आप अपनी एक्सपेक्टेशंस लो रखते हैं, बहुत ज़्यादा उम्मीद किसी भी इंसान से, किसी भी चीज़ से नहीं करते हैं, तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा, नहीं तो थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और कहीं देखिए ये कार्ड किसी लेवल पे चीटिंग का भी होता है। अब यहाँ पर मैं ये नहीं कह रही कि लिटरली किसी तरीके की चीटिंग हो रही है और आप परेशान हो, बट येस थोड़ा सा आप कॉशियस रहें, हर इंसान पे ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें, हर इंसान की बातों को लिटरली ना आप लें, आप थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज भी करें, थोड़ा सा अपने माइंड से, अपनी बुद्धि के हिसाब से भी चीज़ों को डील करें। कभी-कभी हम किसी इंसान पे इतना ट्रस्ट करते हैं कि जो वो कहते हैं हम वो लिटरली मान लेते हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप सब पे डाउट करना शुरू कर दें, बट ये सामने वाला जो भी कह रहा है हो सकता है वो अपने हिसाब से बिल्कुल भी ठीक हो, लेकिन वो चीज़ आपके लिए ठीक ना हो। तो थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को ज़रूर लॉजिकली एनालाइज करें, समझें बड़ा एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि रिलेशनशिप्स आपके लिए अहम रह रहे हैं, या फिर you know जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनके साथ आप ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड कहीं पास्ट की भी बात करता है। कुछ एरीज या फिर काफ़ी सारे एरीज के लिए भी हो सकता है कि पास्ट की कोई सिचुएशन, पास्ट का कोई इवेंट या पास्ट का कोई इंसान या तो इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में आ रहा है और कहीं आप उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर आप खुद ही पास्ट के किसी इंसान, पास्ट के किसी इवेंट, पास्ट के किसी सिचुएशन के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, पुरानी यादें आपको ज़्यादा याद आ रही हैं। एंड पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, ये सब एरीज के लिए डिफर करेगा। अभी मैं गाइडेंस देखूंगी तो और ज़्यादा समझ में आएगा कि ये कार्ड क्या कह रहा है। बट यहाँ पे देखिए, ये कार्ड रिलेशनशिप्स पे फोकस करने की बात करता है, उनके साथ क्वालिटी टाइम या फिर एक बहुत ही ब्यूटीफुल टाइम स्पेंड करने की बात करता है। और फिर से कहूँगी, पास्ट की किसी चीज़ के इस वीक आपकी लाइफ में आने की या फिर आपका किसी पास्ट की चीज़ पे फोकस करने की भी बात करता है। ऑल इन ऑल फिर से रिलेशनशिप्स, ईटिंग, ड्रिंकिंग ये ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डव स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be peace. Sorry, let me just read it. Yes, be peace. तो देखिए यहाँ पर ये कार्ड आपको यही कह रहा है कि जो भी सिचुएशन हो, जो भी सर्कमस्टांसेस हो, आपने पीस मेंटेन करने पे फोकस करना है। अगर हम प्रोफेशनल फ्रंट के लिए इस कार्ड की गाइडेंस देखें तो कोई इंसान अगर you know कोई ऐसी बात आपको कह देता है जो आपको नहीं अच्छी लग रही है और इस वजह से आप हर्ट हो जाते हैं, तो let go करें। ज़्यादा दिल में ना उस चीज़ को लगाएं, ज़्यादा you know उस चीज़ से अटैच होके परेशान ना हो और पीस मेंटेन करने पे फोकस करनी है। कभी-कभी हमारी किसी के साथ आर्ग्यूमेंट हो जाती है और हम इतना ज़्यादा आर्ग्यूमेंट विन करने पे फोकस कर रहे होते हैं कि हमारे दिल का, मन का सुकून ही ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ दो एग्जाम्पल दिए हैं कि कैसे आप पीस को ज़्यादा प्रायोरिटाइज़ करें। जैसे फिर से मैं प्रोफेशनल फ्रंट का एग्जांपल दूँ, हमने देखा था चीज़ें हो सकता है आपके हिसाब से ना चल रही हों, तो अगर आप पहले से ही अपने आप को बोलते हैं कि ठीक है यार, एट टाइम्स चीज़ें मेरे हिसाब से नहीं भी चलेंगी, एट टाइम्स जैसा मैं चाहता हूँ, चाहती हूँ, सामने वाला हो सकता है कि वैसे ना रिस्पॉन्स दे, वैसे उनका एक बिहेवियर मेरे साथ ना रहे, it's okay, it's fine. तो इस तरीके की एनर्जीज़ में रहेंगे तो इस वीक को आप बेहतर करेंगे। और पर्सनल फ्रंट के लिए अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा अगर आप एक अटैचमेंट किसी इंसान से, सिचुएशन से महसूस कर रहे हैं, उस सिनेरियो में भी अगर आपका पीस ऑफ माइंड खो रहा है तो ज़रूर अपने आप को विड्रॉ करें। देखिए, किसी भी चीज़ को इतनी अहमियत ना दें नटशेल में कि वो चीज़, वो इंसान आपकी पीस ऑफ माइंड को ख़राब कर सके। इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए, मैंने जोर देकर कहा छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये माइनर आर्काना का कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स को रिप्रेजेंट करता है। अब ये अलग बात है कि सब Taurus के लिए ये कॉन्फ्लिक्ट डिफरेंट लेवल्स पे डिफरेंट चीज़ों को लेकर रह सकती है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके ही मन में एक दुविधा किसी चीज़ के लिए रह रही है, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, या फिर you know किसी चीज़ में मन ही मन आप उलझे हुए हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपकी आर्ग्यूमेंट हो रही है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनके साथ। और कुछ के लिए हो सकता है कि सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस थोड़े बहुत you know आपके हिसाब से नहीं चल रहे हैं, इसलिए कॉन्फ्लिक्ट आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए, सबके लिए डिफरेंट लेवल पे डिफरेंट चीज़ों को लेकर कॉन्फ्लिक्ट रह सकती है। और ओवरऑल के लिए देखिए, ये कार्ड एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की भी बात करता है या फिर एक कंपटीशन भी रहने की बात करता है। तो कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ हैं या फिर you know आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हैं, उनके साथ एक कंपटीशन आपका रह रहा है। अब देखिए, कंपटीशन रहना is not a गलत बात। कंपटीशन एक्चुअली में you know हमें ग्रो करने में, हेल्प करने में मदद करता है, अगर ये हेल्दी कंपटीशन है। लेकिन अगर अनहेल्दी कंपटीशन हो तो हमें परेशान करता है। तो अगर ऐसा कुछ रह रहा है, थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप अनहेल्दी कंपटीशन में ना उलझ जाएं। अगर हेल्दी है तो बहुत अच्छी बात है। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी मेजर इशू, कोई भी मेजर मसला नहीं रह रहा है और ये लाइफ है, ये छोटी-मोटी चीज़ें तो चलती रहती हैं और कुछ ऐसा ही ये हफ्ता भी आपका रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए, दोनों ही फ्रंट्स के लिए वॉन्ड्स के कार्ड हैं। ये कार्ड कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट ओवरऑल के लिए रिप्रेजेंट करते हैं। तो बहुत एक you know active energies आपकी रहती हुई दिख रही हैं। पर्सनल फ्रंट में हो सकता है बहुत सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं और यहाँ पर अच्छी चीज़ें ही रहती हुई दिख रही हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस चीज़ को आप प्रायोरिटाइज़ करें, किस चीज़ को आप you know अभी थोड़ा सा नहीं इतनी इंपॉर्टेंस दें। तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। बहुत सारी चीज़ों में आप इन्वॉल्व हैं, चीज़ें बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, आप उनके साथ अपनी स्पीड को या तो मैच करना चाह रहे हैं या फिर आप ही बहुत तेज़ी से अपने गोल, अपने मकसद को पाना चाह रहे हैं और एक स्पीड से आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। थोड़े से इम्पल्सिव हो सकते हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर सकते हैं। और देखिए, अगर ऐसा आप होता हुआ पाएँ, यानी कि आपको लगे कि आप बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है तो ज़रूर लें, लेकिन फिर भी सोच लें, समझ लें, एकदम से इम्पल्सिव होके बिना सोचे समझे कोई भी काम ना करें। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, प्लानिंग हो रही है और हो सकता है कि ऑल ऑफ अ सडन आपका ट्रैवल का प्लान बन गया। किसी न्यूज़, ईमेल, मैसेज का वेट कर रहे हैं, इस वीक आपको मिल सकता है। तो देखिए all in all personal front अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। बस you know जब एक साथ बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो हमें समझ में नहीं आता कि हम किस चीज़ को पहले इम्पोर्टेंस दें, किस चीज़ को अभी होल्ड बैक करें, तो उस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और प्रोफेशनल फ्रंट में जितना आप किसी भी जैसे आर्ग्यूमेंट हो रहा हो या फिर कोई भी कॉन्फ्लिक्टिंग सी चीज़ हो रही हो, उसमें खुद को ना इन्वॉल्व करें, उससे थोड़ा सा विड्रॉ करें, थोड़ा सा सोच समझ के चीज़ों को करेंगे तो प्रोफेशनल फ्रंट भी आपका ठीक ठाक जाएगा। कोई मेजर मसला प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं रह रहा है, बट येस छोटे मोटे माइनर इश्यूज रह सकते हैं। एंड येस अब देखते हैं कि इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए क्या कार्ड है। तो यहाँ पे देखिए फॉक्स स्पिरिट का कार्ड है और हम सब जानते हैं फॉक्स कनिंगनेस के लिए जानी जाती है और यहाँ पर ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि बहुत ही सिंप्लिसिटी के साथ, बहुत ही सादगी के साथ आप चीज़ों को डील ना करें। I know कहते हैं सिंप्लिसिटी बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन ये कलयुग का ज़माना है। मैं ये नहीं कह रही कि आप you know बहुत कनिंगली चीज़ों को डील करें, बट येस एक स्मार्टनेस के साथ आप चीज़ों को डील करें, क्योंकि जब हम बहुत सादगी के साथ चीज़ों को डील करते हैं तो सामने वाले हमको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। और थोड़ा सा सिचुएशन को समझते हुए, लोगों को समझते हुए, एक स्मार्टनेस रखते हुए चीज़ों को डील करें। एक you know जिसे बोलते हैं ना कि cleverness in a very positive way, उस तरीके से आप ज़रूर चीज़ों को डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं ना वो आपको नहीं मिल रहा है। किसी लेवल पे किसी तरीके से एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए ये अनफेयर एनर्जीज का रीज़न सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके वर्क प्लेस पे पॉलिटिक्स चल रही है, लोग आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं या फिर मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज रह रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी खास इंसान से आपकी बड़ी उम्मीदें थीं, आपने उनके साथ आउट ऑफ the way जाके किया और आपकी बड़ी एक्सपेक्टेशंस अगेन मैं कहूँगी इस वीक उनसे रह रही हैं और उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स आपको नहीं मिल रहा है। या फिर you know जो एक प्रॉफिट आप डिज़र्व करते हैं, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो आपको नहीं मिल रहा है। अब देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं आपको कह रही हूँ, सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन इतना मैं आपको कह सकती हूँ कि ये Weekly रीडिंग है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और इस वीक जितना ज़्यादा आप थोड़ा सा कॉशियस होके रहेंगे, अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमने सबको ही डाउट करना शुरू कर देना है, बट येस थोड़ा अलर्ट रहें, थोड़ा अटेंटिव रहें, हर इंसान की बात को लिटरली ना लें, बिल्कुल you know आप ब्लाइंड सब पे ट्रस्ट ना करें। थोड़ा सा फिर से कहूँगी कॉशियस रहेंगे, कॉन्शियस रहेंगे तो ये वीक की एनर्जीज ठीक ठाक रहेंगी, या फिर मैं कहूँगी ये वीक आपका ठीक ठाक निकल जाएगा। लेकिन अगर आपने बिना सोचे समझे चीज़ों को करा या फिर अपनी एक्सपेक्टेशंस लोगों से, सिचुएशन से हाई रखी, तो फिर आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और फिर से कहूँगी इस वीक से बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखें, और ये वीक ही तो है, निकल जाएगा, नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। और फिर से इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी इसी वजह से परेशान नहीं होना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट पर्सनल फ्रंट में रह रही है। आप देखिए यहाँ पर भी रीज़न सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा, लेकिन आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली जो भी पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। आप थोड़ा रिस्क भी अगर आपको लेना पड़े तो वो भी लेते हुए दिख रहे हैं। बहुत बोल्डली, करेजियसली डिसीजंस, चॉइसेस आप करते हुए दिख रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई मेल फिगर या फीमेल है जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी वजह से एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। वो बहुत सपोर्टिव हो रहे हैं आपके लिए या फिर जो भी आप कर रहे हैं उस चीज़ के लिए। All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। और प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको गाइडेंस एडवाइस दी ही कार्ड्स की तरफ से, उसको फॉलो करेंगे तो ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट के लिए भी ठीक रहेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए जिराफ स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सी द बिग पिक्चर. तो देखिए जब छोटी छोटी सी बातों में हम उलझ जाते हैं, छोटी छोटी सी बातों को अपने माइंड में बहुत बड़ा बना देते हैं, उनको बहुत एक मुद्दा बना देते हैं, हम परेशान होते हैं। और जब हम बड़ी पिक्चर देखते हैं, यानी कि अगर छोटे मोटे चैलेंजेस हैं, छोटे मोटे इश्यूज हैं, कोई बात नहीं, आगे चलकर तो बहुत अच्छा आप अचीव करेंगे ना। इन्हीं चैलेंजेस को अगर आपने डील कर लिया, इन्हीं चैलेंजेस को आपने you know upfront होके फाइट किया, और जब इस चीज़ को आप अपने माइंड में रखते हुए चीज़ों को डील करते हैं तो फिर आप परेशान नहीं होते हैं। जैसे देखिए जब एग्ज़ाम्स होते हैं, हमें पढ़ना पड़ता है, हमें एफर्ट करना पड़ता है, कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं, अगर हम उनसे घबरा के एग्ज़ाम ही नहीं देंगे तो फिर हम कैसे लाइफ में कुछ बड़ा कर पाएंगे। लेकिन जब हम उन एग्ज़ाम्स में जो भी इश्यूज़ मसले आते हैं उनको सॉल्व करने पे फोकस करते हैं, जो छोटी-छोटी परेशानियां हैं उनसे परेशान नहीं होते हैं, एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, बड़ी पिक्चर देखते हैं कि भाई एग्ज़ाम क्लियर करा तो फिर हम क्या-क्या अचीव कर सकते हैं, हमारी लाइफ में कितने अच्छे पॉजिटिव चेंजेस आएंगे या पॉजिटिव चीज़ों को हम अचीव कर पाएंगे, तो फिर हम अपनी लाइफ को भी बेहतर करते हैं। इसी तरीके से छोटी चीज़ों को मुद्दा ना बनाएं और स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ये गाइडेंस ज़्यादा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि किसी लेवल पे अनफेयर एनर्जीज की बात करता है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी रेड, मेरून, रस्ट कलर्स होते हैं वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहीं मूवमेंट एंड शिफ्ट को रिप्रेजेंट करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ में आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे और इस वीक उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं। कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे पॉजिटिव या फिर कुछ चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि चेंज ऑफ टीम हो गया, चेंज ऑफ प्रोजेक्ट हो गया, चेंज ऑफ जॉब हो गया, चेंज ऑफ लोकेशन हो गया, या अदरवाइज ही you know आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए सिर्फ टेम्परेरी हो सकता है, यानी कि इस वीक के लिए रह सकता है, और कुछ के लिए परमानेंट की तरफ ये चेंजेस जाते हुए दिख रहे हैं, ये शिफ्ट, ये मूवमेंट जाती हुई दिख रही है। ओवरऑल के लिए देखिए ये कार्ड कहता है कि पीछे जो चीज़ें आपको परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, चैलेंजिंग थी, या फिर से कहूँगी स्टक महसूस कर रहे थे, उनमें से आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और इस हिसाब से देखें तो ये वीक आपका ठीक-ठाक रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि हो सकता है कि जो आप अचीव करना चाहते हैं उसको आप इस वीक नहीं अचीव कर पा रहे हैं, बट एटलीस्ट उस डायरेक्शन में आप बढ़ते हुए, उस डायरेक्शन में आप आगे जाते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी कुछ के लिए सिंपली हो सकता है या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं लव, केयर, प्यार, मोहब्बत की बात करता है और कुछ ऐसा ही पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। फिर से देखिए जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह रही है, उनके साथ आप डिनर पे जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं, कॉफ़ी पे जा रहे हैं, वो आपको अपने घर इन्वाइट कर रहे हैं, आप उनको अपने घर में इन्वाइट कर रहे हैं, खाना पीना हो रहा है। और अगर पीछे किसी भी लव्ड वन के साथ कुछ इशू, कुछ मसला चल रहा था तो इस वीक वो रिजॉल्व होता हुआ दिख रहा है, आप दोनों के बीच में सुलह होती हुई दिख रही है, रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है।
और बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज फिर से मैं कहूँगी रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वुल्फ स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है टर्न नॉलेज इनटू विजडम। तो देखिए, हर चीज़ का ज्ञान होना, हर चीज़ की नॉलेज होना एक बात होती है, लेकिन जब तक उस नॉलेज को हम यूज़ नहीं करते हैं तब तक वो नॉलेज हमें कोई फ़ायदा नहीं देती है या फिर उसका कोई एक बेनिफिट हमें नहीं होता है। तो यहाँ पे ये कार्ड यही कह रहा है कि नॉलेज है, ज्ञान है, लेकिन उसको पॉजिटिवली आप यूज़ करें और ऐसा करेंगे तो चीज़ों को और बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो फिर बाद में आपको थोड़ा सा लग सकता है यार मुझे पता था फिर भी मैंने क्यों नहीं करा। और ये सबसे बड़ा एक रिग्रेट होता है। हमें नहीं पता है, अनजाने में हमसे चीज़ें ठीक ना हो, हम खुद को माफ़ कर देते हैं, लेकिन जब हमें उस चीज़ का ज्ञान हो, हमें पता हो, फिर भी हम नहीं चीज़ों को ठीक कर पाएँ तो फिर हम बाद में बहुत परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से गेन, फ़ायदा हो रहा है या फिर जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आप कर रहे हैं हो रहा है, आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है यस अब वो गेन, अब वो फ़ायदा आपको हो जाएगा, जो प्रॉफिट आप चाह रहे थे अब वो आपको मिल जाएगा। कोई नई शुरुआत या तो हो रही है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर आप करना चाह रहे हैं और ये नई शुरुआत सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप नए तरीके से काम करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए नई जॉब हो सकती है, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई टीम हो सकती है, कुछ के लिए नई जगह हो सकती है। अगेन कोई भी नई चीज़ या तो हो रही है या फिर इसी से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, इसी से रिलेटेड एक सोच आपके मन में रह रही है। ओवरऑल एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आए उस पर आप फोकस कर रहे हैं। ओवरऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है and specially with regards to again मैं कहूँगी मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स बहुत एक न्यूट्रल कार्ड है, ना तो ये बहुत कुछ ग्रेट होने की बात करता है और ना ही कुछ खराब होने की बात करता है। ये कार्ड सिंपली कहता है कि जो भी पर्सनल फ्रंट में आप कर रहे हैं, कहीं you know current जो आपकी लाइफ में हो रहा है वो आपके लिए उतना अहम नहीं है, वो उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। कहीं you know जो आप चाहते हैं उसको आप लॉन्ग टर्म में कैसे अचीव कर पाएँ, उसको माइंड में रखते हुए करंट सिचुएशन में आप चीज़ों को कर रहे हैं। कैसे फ्यूचर जो आप चाहते हैं उसको आप अचीव कर पाएँ, उस पर ज़्यादा फोकस करते हुए करंट सिचुएशन में उसी डायरेक्शन से रिलेटेड आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ का इंतज़ार है, किसी चीज़ का वेट है। अब ये इंतज़ार, ये वेट भी सब लियोज़ के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप चाहते हैं उसके लिए राइट टाइम का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए किसी फ़ोन कॉल, मैसेज, ईमेल का वेट है। कुछ के लिए किसी के आने का इंतज़ार है। अगेन मैं कहूँगी ये इंतज़ार सबके लिए डिफ़र करेगा। ओवरऑल ठीक ठाक पर्सनल फ्रंट जाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट थोड़ा ज़्यादा बेहतर या फिर ज़्यादा अच्छा आप लोगों के लिए इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एंड स्प्रेड का कार्ड है और ये कार्ड कहीं कोलैबोरेशन की बात करता है। तो जो भी करें सबके साथ मिल के करें, सबको अपने साथ लेके चलें। जितना आप टीम वर्क में काम करेंगे उतना ही इस वीक को आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था आप लोगों के लिए लियोस कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वाइस काउंसलर और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप किसी को एडवाइस काउंसलिंग दे रहे हैं या फिर आप किसी से एडवाइस काउंसलिंग ले रहे हैं, या तो आप कोई चीज़ सीख रहे हैं या फिर किसी को कोई चीज़ सिखा रहे हैं। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड कोई स्किल आप अपडेट करना चाह रहे हैं, कोई नॉलेज आप गेन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी you know आपके एक्सपीरियंसेस हैं आप उनको अपने माइंड में रखते हुए इस वीक चीज़ों को डील कर रहे हैं और थोड़े से रिजिड, थोड़े से फिक्सेटेड आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। यानी कि बहुत ज़्यादा आप किसी भी चीज़ को चेंज करने के माइंडसेट में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। जो आपने सोच लिया, जो आपने कह दिया, जो हो रहा है या फिर जो आपको लगता है कि ठीक है, आप उसी पे ही स्टिक करते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक you know confident के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, टीम वर्क में काम करते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल देखिए एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या तो प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी को आप मेंटेन कर पाएँ, अचीव कर पाएँ, उस पर आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं और बहुत ही फिक्सेटेड होके आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आपकी फ्लक्चुएटिंग एनर्जीज नहीं है, आपकी you know कभी कुछ कभी कुछ और ऐसी सोचनी, ऐसा एक माइंडसेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है।
बहुत स्टेबल तरीके से आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक आपका ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड ये भी कहता है कि अगर आपने बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली जो भी छोटे मोटे इश्यूज, मसले हैं उनको अपफ्रंट होके फेस किया, उनसे आपने फाइट बैक किया, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी, यानी कि जो भी आप चाहते हैं उसको आप अचीव कर पाएंगे। क्योंकि देखिए, जहां एक तरफ ये कार्ड चैलेंजेस की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ ये कार्ड सक्सेस और विक्ट्री की भी बात करता है। बट फिर से मैं कहूँगी उसके लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लेना पड़ेगा, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे, आपको बहुत करेजियसली, will power, determination के साथ चीज़ों को डील करना पड़ेगा। अगर थोड़ी सी भी आपने हिम्मत हारी, थोड़ा सा भी आपने चीज़ों को लेकर गिव अप किया, तो फिर आप थोड़े मायूस भी होंगे, परेशान भी होंगे। हो सकता है इस वीक आप इस चीज़ को नहीं महसूस कर पाएँ, लेकिन आगे चल के फिर ज़्यादा इस चीज़ को आप रियलाइज़ कर पाएंगे, तब तक थोड़ा लेट हो चुका होगा। तो मैसेज इस कार्ड का यही है कि आपने बहुत will power और डिटर्मिनेशन के साथ हर चीज़ को डील करना है अगर आप चाहते हैं कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसको आप अचीव कर पाएँ। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हमिंग बर्ड स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी here and now. तो बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग ना करें, बहुत ज़्यादा फ्यूचर पे फोकस ना करें और पास्ट में जो हो गया उसके ऊपर भी बहुत फोकस ना करें। अभी प्रेजेंट मोमेंट में क्या आपके पास है, क्या उसको यूटिलाइज करके आप बेस्ट कर सकते हैं, उस पर आप फोकस करें। प्रेजेंट मोमेंट को अच्छे से आप, फिर से मैं कहूँगी, एंजॉय करें, यूटिलाइज करें। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को और बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आपकी थोड़ी सी मैच्योर एनर्जीज रह रही हैं, आप ज़्यादा इमोशनल, ज़्यादा सेंटिमेंटल, ज़्यादा सेंसिटिव हो रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो बहुत इमेच्योर तरीके से बिहेव कर रहे हैं और बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। अब देखिए ये कोई और है तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कर सकते हैं। थोड़ी सी पेशेंस आप रखें। इस वीक बहुत ज़्यादा पंगा उनसे ना लें, बहुत ज़्यादा उनके साथ किसी चीज़ में उलझे ना, क्योंकि इमोशनली काफ़ी डिमांडिंग वो रह सकते हैं। और अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं तो थोड़ा सा ख्याल रखें, कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस इस स्टेट ऑफ माइंड में ना लें, क्योंकि देखिए जब हम इमोशनल होते हैं ना तब हम राइट तरीके से नहीं सोच पाते हैं और स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में इमोशनली लिए हुए decisions most of the time सही नहीं होते हैं, जिनको हम उस टाइम नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं। जब बाद में हमें इस चीज़ का एहसास होता है हम परेशान होते हैं। और दूसरी चीज़, अगर आपको लगे कि इमेच्योर एनर्जीज़ हैं तो कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस आप किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर ना लें। किसी मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल का वेट कर रहे हैं, इस वीक आपको मिल सकता है और कहीं ये फ़ोन कॉल, ईमेल, मैसेज आपको किसी लेवल पे एक हैप्पीनेस, एक जॉय देता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द लवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि रिलेशनशिप्स इस वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। I don't know इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर्स हैं उन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है और सामने एंजल इस रिलेशनशिप को ब्लेस कर रहे हैं। खासकर जो लोग लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा जाएगा। पीछे अगर कुछ इश्यूज, मसले रह रहे थे, कोई मनमुटाव हो रहा था तो इस वीक क्लियर होता हुआ दिख रहा है। आप लोगों के बीच में सुलह होती हुई दिख रही है, रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। और अगर कोई इशू, कोई मसला नहीं था तो रिलेशनशिप और स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है। फिजिकल कनेक्ट, फिजिकल इंटीमेसी होती हुई दिख रही है। और अगर आप लव रिलेशनशिप से रिलेटेड नहीं देख रहे हैं तो ओवरऑल जो भी रिलेशनशिप्स हैं वो आपके लिए काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। आप लोगों से ज़्यादा कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ आप ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ज़्यादा you know relationships को आप प्रायोरिटाइज करते हुए दिख रहे हैं। और ये कार्ड कहीं डिसीजन चॉइसेस की भी बात करता है, तो हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप लेना चाह रहे हैं और थोड़ा सा आप टू माइंड्स में रहते हुए दिख रहे हैं। जब भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि जो भी डिसीजन आप लें वो दिल से लिया हुआ हो, यानी कि दिमाग से आप इस वीक कोई भी डिसीजन ना लें, चॉइस ना करें। आप जो भी आपका दिल कह रहा है उसको ज़्यादा सुनें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हॉर्स स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है फ्रीडम इज़ योर्स। तो कोई भी अगर पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो ऐसा डिसीजन चॉइस ना लें जो आपको बांधें, जो आपको रिस्ट्रिक्ट करे। अपने लिए एक स्पेस ज़रूर मेंटेन करें, अपनी एक freedom in a positive sense ज़रूर आप रखते हुए चीज़ों को डील करें। और प्रोफेशनल फ्रंट के लिए देखें तो भी देखिए, अगर कोई इंसान बहुत इमोशनली डिमांडिंग हो रहे हैं तो ठीक है, you know वो उनकी एक डिमांड हो सकती है, लेकिन आप गिवन ना करें। आप you know उनकी अगर स्पेशली वो अनरियलिस्टिक डिमांड है तो उसके लिए अपनी कमिटमेंट ना दें। अपनी अगेन मैं कहूँगी फ्रीडम स्पेस को मेंटेन करते हुए ही चीज़ों को डील करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस को लेकर काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल, काफ़ी सेंसिटिव होते हुए दिख रहे हैं। छोटी-छोटी सी बातें आप दिल पे लगाते हुए दिख रहे हैं, छोटी-छोटी सी बातें आपको हर्ट कर सकती हैं और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। अपने आप को इमोशनली बहुत बहुत स्ट्रांग बनाएं, क्योंकि देखिए जब हम इमोशनली वीक होते हैं ना तो हम चीज़ों को सही तरीके से ना तो देख पाते हैं, ना ही डील कर पाते हैं और उस टाइम पे हमें ऐसे लगता है कि सब हमारे साथ गलत कर रहे हैं या फिर कोई हमारी इमोशंस फीलिंग्स को नहीं समझ रहा है और फिर चीज़ें कहीं ठीक भी नहीं रहती हैं। तो फिर से मैं कहूँगी इमोशनली स्ट्रांग होके चीज़ों को डील करें। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप एक ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा हो सकता है चीज़ों को विजुअलाइज कर रहे हैं, एक विजन बनाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स उनको अचीव करने के लिए मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए विजन बनाना बहुत अच्छी बात होती है, ख्वाब देखना भी बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि जब तक हम ख्वाब नहीं देखेंगे वो हम अचीव कैसे करेंगे। लेकिन जब तक विजन को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए हम एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं तब तक हम जितना भी अच्छा विजन बनाएं उसको हम अचीव नहीं कर पाते हैं या फिर वो रियलिटी में नहीं कन्वर्ट हो पाता है। इस चीज़ का भी ख्याल आप ज़रूर रखें। Overall Knight of Cups is not a negative card, ये एक न्यूट्रल कार्ड है। इनफैक्ट अगर आप इस विजन के साथ थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक्शन इनिशिएटिव लें तो Knight of Cups can be a very very you know beautiful and very very positive card. लेकिन अगर इसी ख्वाबों की दुनिया में आप गुम होकर रह गए तब फिर ये कार्ड थोड़ा सा आपके गोल, आपके मकसद को अचीव करने में हेल्प नहीं करेगा, या फिर मैं कहूँगी ये एनर्जीज आपको जो भी आप चाहते हैं उनको अचीव करने में हेल्प नहीं करेंगे। तो फिर से कहूँगी कि आप इस कार्ड से गाइडेंस लें और कैसे इस वीक को बेहतर कर सकते हैं उस पर फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके के एक फियर्स, एक इनसिक्योरिटीज़ आपके मन में रहती हुई दिख रही हैं, एक कन्फ्यूजन रहती हुई दिख रही है, कहीं you know एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी किसी चीज़ को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जो भी आपके मन में चल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ आपके मन के थॉट्स हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जो भी चीज़ आपको किसी भी लेवल पे परेशान कर रही है, बॉदर कर रही है, वो फियर वाले थॉट्स हैं, इनसिक्योरिटी वाले थॉट्स हैं, कन्फ्यूजन वाले थॉट्स हैं, वो सिर्फ थॉट्स हैं, वो रियलिटी नहीं है। और होता क्या है ना कि जब हम बहुत ज़्यादा इन्हीं थॉट्स को एनर्जी देने लगते हैं तब हमें लगता है कि यही रियल है और फिर हम खुद को परेशान करते हैं। तो इस वीक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आप लेकर आएँ, अपने थॉट्स की चेकिंग करें। जैसे ही आपको लगे कि एक भी नेगेटिव थॉट आ रहा है, आपने तुरंत बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और उसकी जगह पे पॉजिटिव थॉट आपने क्रिएट करना है। ऐसा अगर आप करेंगे, ये वीक को आप बेहतर करेंगे, नहीं तो देखिए आप बहुत परेशान हो सकते हैं। इनफैक्ट सबके लिए डिपेंड करेगा, अगर थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं तो थोड़ा परेशान होंगे, ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं तो ज़्यादा परेशान होंगे। लेकिन एक चीज़ मैं आपको डेफिनेटली कह सकती हूँ कि जो भी चीज़ को आपका माइंड बहुत बड़ा बना रहा है, पॉज करके ज़रूर चेक कर लें कि ये रियलिटी में बड़ी है या फिर आपका मन बना रहा है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं। और थोड़ा सा देखिए, अगर आप अपने थॉट्स को मैनेज कर लेंगे तो इस वीक को फिर से मैं कहूँगी बेहतर कर पाएंगे, क्योंकि मून कहीं माइंड को रिप्रेजेंट करता है। और आपने सुना भी होगा कि mind is a very very good servant, excellent servant, but a very very bad master. और जब हम इसको अपना मास्टर बना लेते हैं, यानी कि इसको अपने ऊपर हावी होने देते हैं, हम बहुत परेशान होते हैं। और जैसे ही हम ये ट्रिक सीख लेते हैं कि कैसे हम माइंड के मास्टर बन जाएं, हम इसको डोमिनेट करें, इसको अपने ऊपर हावी ना होने दें, हमारी लाइफ इतनी बढ़िया हो जाती है कि फिर हम सोच भी नहीं पाते हैं, या फिर हमें ऐसा लगता है कि यार इतना तो हमने एक्सपेक्ट भी नहीं करा था। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, इस वीक अपने मन को अपने ऊपर हावी ना होने दें। इनफैक्ट आप अपने मन के ऊपर हावी हो जाएं, अपने मन को कंट्रोल करें, अपने मन के मास्टर बन जाएं, और फिर आप देखेंगे कि ये वीक आपका कैसा, कितना अच्छा जाएगा और कहीं आगे आने वाले जो टाइम है वो भी आप कितना बेहतर कर पाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कोला स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्पिरिट हैज़ अ प्लान। तो कितनी बारी होता है ना कि हम प्लान करते हैं, और एक कहावत भी है, मुझे पूरी अच्छी तरीके से नहीं याद है, उसमें जब हम प्लानिंग कर रहे होते हैं ना तो भगवान ऊपर देखकर हमें मुस्कुरा रहे होते हैं, हंस रहे होते हैं, अच्छा तुम प्लान कर रहे हो, चलो कोई बात नहीं कर लो। Because देखिए हमारे प्लान मैनिफेस्ट नहीं होते हैं, या फिर मैं कहूँगी कि हमारे प्लानिंग के हिसाब से कुछ भी नहीं होता है, होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमने प्लानिंग नहीं करनी है, हमने प्लानिंग करनी है, लेकिन हमने यूनिवर्स को सरेंडर करना है और यूनिवर्स पे एक कंप्लीट ट्रस्ट, कंप्लीट फेथ रखते हुए चीज़ों को डील करना है। जो भी आज अगर हमारे हिसाब से नहीं हो रहा है, इसमें ज़रूर कुछ बहुत ही अच्छा छुपा हुआ है, बहुत ही आपके लिए ब्यूटीफुल you know एक फ्यूचर का आउटकम छुपा हुआ है जिसको आप अभी नहीं देख पा रहे हैं। जब हम पहाड़ पे भी चढ़ते हैं ना, तो जब हम ऊपर चढ़ रहे होते हैं तो बीच बीच में ना गाड़ी नीचे की तरफ भी जाती है, लेकिन हमें इतना कॉन्फिडेंस होता है कि ये गाड़ी चाहे नीचे जा रही है, हमें लेकर ऊपर ही जा रही है। हमें ड्राइवर पे कॉन्फिडेंस होता है या फिर हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं, हमें पता होता है और हम परेशान नहीं होते हैं। लेकिन रियल लाइफ में थोड़ा सा भी अगर जो भी हमारा गोल है, मकसद है, उसको पाने के लिए अगर हम ऊपर की तरफ जा रहे हो, यानी कि चीज़ें हमारे हिसाब से चल रही हो, हम बड़े खुश होते हैं। लेकिन थोड़ा सा भी अगर नीचे की तरफ चीज़ें जा रही हैं, हम घबरा जाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं, हम खुद को डाउट करने लगते हैं, हम यूनिवर्स को डाउट करने लगते हैं। और कहीं you know परेशानी की कोई बहुत ख़ास वजह नहीं होती है, लेकिन हम खुद को ही परेशान कर रहे होते हैं क्योंकि हम यूनिवर्स पे ट्रस्ट नहीं करते हैं। हमें इस चीज़ के ऊपर फेथ नहीं होता है कि जब नीचे जा रहे होते हैं ना, कभी-कभी you know नीचे जाना भी हमें ऊपर की तरफ लेकर जा रहा होता है, या फिर ऊपर जाने के लिए अप एंड डाउन ही एक रास्ता होता है। हमेशा ऊपर ऊपर जाना ही कहीं एक एश्योरेंस नहीं होती है कि हम ऊपर जा रहे हैं। ऊपर जाने का मतलब हम अपने गोल को अचीव कर रहे हैं। एट टाइम्स थोड़ा सा गाड़ी नीचे भी जाती है, तो अगर ऐसा इस वीक हो रहा है तो घबराएं ना, परेशान ना हो। फिर से कहूँगी, यूनिवर्स पे फेथ रखें। जो भी गॉड ने, यूनिवर्स ने आपके लिए प्लान किया है वो बेहतर ही है और आपको कहीं जो भी आप चाहते हैं उसकी तरफ ही लेकर जा रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्परर, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में पावर, पोजीशन, अथॉरिटी या तो आपके लिए अहम रह रही है या फिर आपको मिल रही है, या फिर किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है, ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, या ऐसा भी हो सकता है कि किसी अथॉरिटेटिव फिगर का सपोर्ट आपको मिल रहा है, कहीं उनकी तरफ से एक बहुत कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं, या फिर आप किसी अथॉरिटेटिव फिगर को किसी लेवल पे सपोर्ट कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि बहुत सिस्टमैटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। पीछे स्पेसिफिकली अगर बहुत हैपहैज़र्ड मैनर में चीज़ें रह रही थी, कहीं बहुत डिसिप्लिन के साथ आप चीज़ों को नहीं कर पा रहे थे, इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को डील करना है, एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं या फिर लाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए, emperor is a very very positive card.
स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट में। ये कार्ड कहीं कहता है कि आपको जो एक लेवल अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहिए वो मिलता हुआ दिख रहा है। देखिए, पावर, पोजीशन, अथॉरिटी तो एक चीज़ होती है, लेकिन दूसरी चीज़ होता है कि वो जो एक you know position again या फिर जो एक लेवल हम चाहते हैं वो मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर जो भी हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब वो एक लेवल आप अचीव कर लेंगे। फिर से कहूँगी, ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, तो फैमिली आप लोगों के लिए काफ़ी अहम रहती हुई दिख रही है। अब कुछ के लिए इमीडिएट फैमिली हो सकती है, कुछ के लिए एक्सटेंडेड फैमिली हो सकती है, और जो लोग you know हमारे क्लोज सर्कल के होते हैं वो भी कहीं एक फैमिली की तरह होते हैं, तो उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है, कोई प्लान आप बना रहे हैं, कोई you know celebration उनके साथ हो रही है, यानी कि पहले से ही you know कोई सेलिब्रेशन है या फिर आप प्लान कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए, फिर से कहूँगी, जो भी लोग आपके फैमिली की तरह हैं, कई बारी फ्रेंड्स भी फैमिली की तरह होते हैं, कई बारी नहीं, मैं कहूँगी जो हमारे बड़े क्लोज फ्रेंड्स होते हैं वो भी फैमिली ही होते हैं। और एक कहावत भी है, friends are the family we choose. तो इसी तरीके से क्लोज सर्कल के लोग हैं, लव्ड वन हैं, उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है। फिर से कहूँगी गेट टुगेदर, रीयूनियन या तो रह रहा है या फिर आप प्लान कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। और दूसरी बात, ये कार्ड कहीं एक फाइनेंशियल लेवल पे भी स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी की बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड भी ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी आ रही है या कैसे आए उस पर फोकस कर रहे हैं, और जो भी आप कर रहे हैं कहीं चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में जाती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी परचेज़ आप करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, जो बहुत टाइम से आपने सोचा हुआ था। कुछ के लिए हो सकता है लैंड प्रॉपर्टी कोई आप खरीदना चाह रहे हैं, बेचना चाह रहे हैं, इन चीज़ों पे फोकस है। तो देखिए, कहीं ब्रॉडर लेवल के लिए हम देखें स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत या कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन रहता हुआ दिख रहा है और मनी, पैसे से रिलेटेड भी चीज़ें ठीक-ठाक रहती हुई दिख रही हैं। या तो आप कोई बड़ी परचेज़ करना चाह रहे हैं, बड़ी क्या कुछ के लिए छोटी भी हो सकती है, या प्रॉपर्टी, लैंड आप सेल करना चाह रहे हैं, उस पर फोकस है। ठीक-ठाक बढ़िया ये वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए डॉग स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be loyal to what you love. अब देखिए, बड़ा गहरा मीनिंग है इसका।
यहाँ पर लव आपके लव्ड वंस भी हो सकते हैं, उनके साथ लॉयल रहें। लव यहाँ पर ये भी हो सकता है कि जो चीज़ आप अपने लिए चाहते हैं, जो आपकी डिज़ायर है, जो आपकी एक ख्वाहिश है, जो भी आप चाहते हैं, अगेन मैं कहूँगी खुद के लिए, उसके लिए भी लॉयल रहें। क्योंकि हमें बचपन से सिखाया जाता है लोगों के लिए लॉयल रहो, लोगों के लिए ट्रू रहो, which is a very very good thing. हमें ऐसे ही रहना चाहिए, but at the same time हमें खुद के साथ भी लॉयल होना चाहिए। कितनी बारी सामने वाले को खुश करने के लिए, उनको अहमियत देने के लिए हम अपनी विशेस को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, अपनी डिज़ायर्स को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, and at that time we are being disloyal to our own self. तो ये एक जो बैलेंस मेंटेन करना होता है ना, यही सबसे मेन चीज़ होती है और ये बैलेंस आप मेंटेन करें। फिर से कहूँगी, लोगों के साथ तो लॉयल रहें बट खुद के साथ भी लॉयल रहें। इनफैक्ट जो चीज़ को आप लव करते हैं, जिस इंसान को आप लव करते हैं, जिस अपनी ख्वाहिश को आप लव करते हैं, उसके साथ लॉयल रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ईगो। सबसे पहली चीज़ देखिए, ईगो का कार्ड ईगो की वजह से इश्यूज और मसले होने की बात करता है और अगर ऐसा कुछ आप भी अपने प्रोफेशनल फ्रंट में पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। इनफैक्ट देखिए, ये कार्ड प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, लेकिन ये एनर्जीज किसी भी लाइफ के एरिया में रह सकती हैं। तो फिर से ईगो को अपने रिलेशनशिप्स में या किसी भी चीज़ के बीच में ना आने दें। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि आप बहुत ऑब्सेसिव, पॉजिटिव किसी भी चीज़ को लेकर हो रहे हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपने अपने सामने एक गोल रखा है और कहीं आप उसको इतना ज़्यादा अचीव करना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है कि बस जो भी हो इसको तो अचीव करना ही करना है, which is a very very good thing. लेकिन देखिए, जब ये पॉजिटिव तरीके से होती है इसको will power determination कहते हैं, और जब ये नेगेटिव होती है तो इसको ऑब्सेसिव एनर्जीज कहते हैं, जहाँ पे हम बस बहुत ज़्यादा ही उसको पाने पे फोकस कर रहे हैं, हम आउटकम पे फोकस कर रहे हैं। अगर आप गीता में देखें तो लिखा हुआ है, कर्म करे जा फल की इच्छा ना कर, और ये शायद इसीलिए लिखा है कि हम आउटकम से अटैच ना हो। The moment हम आउटकम से अटैच होते हैं, हमारा फोकस कर्म से हट जाता है और हम उस चीज़ को अचीव नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि इस वीक जब भी, भी आपका माइंड आउटकम पे जाए, आपने उसको लेकर आना है अपने कर्म पे और ख़ुद को बोलना है कि भाई मेरे हाथ में सिर्फ कर्म है, एक्शन है और मैंने यही करना है, आउटकम यूनिवर्स पे छोड़ देना है, आउटकम के लिए यूनिवर्स को सरेंडर कर देना है। अगर थोड़ा सा भी आपने इस चीज़ का ख्याल रखा, इस चीज़ को मेंटेन करा, यकीन मानिए ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। लेकिन अगर आपने जो भी हमारी वो एक ऑब्सेसिव पॉजेसिव वाली एनर्जीज होती हैं उनको अपने ऊपर हावी होने दिया बहुत ज़्यादा, इनफैक्ट यहाँ पे देखिए मैंने आउटकम का एग्जाम्पल दिया, कोई भी चीज़ हो सकती है, कोई कुलीग हो सकते हैं, उनके साथ कंपटीशन हो सकता है, या कोई भी और चीज़ हो सकती है जिसको लेकर अगर आप ऑब्सेसिव हो रहे हैं तो आप परेशान होंगे, जिसको लेकर आप बहुत कंट्रोलिंग, बहुत डोमिनेटिंग हो रहे हैं तो फिर से कहूँगी परेशान होंगे। थोड़ा सा अगर अपना कंट्रोल, डोमिनेंस और जो ऑब्सेसिव पॉजेसिव एनर्जीज़ हैं इनको आप साइड पे रख के जो भी आपका कर्म है, फिर से मैं कहूँगी उस पर आप बहुत अटेंशन दे के आउटकम को यूनिवर्स पे सरेंडर करते हुए चीज़ों को डील करेंगे, आपका ये वीक बेहतर जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक तो ये चीज़ हो गई कि भाई आप आउटकम, सिचुएशन या लोगों को लेकर कंट्रोलिंग हो रहे हैं, उस सिनेरियो में मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है। जस्ट इन केस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई आपको डोमिनेट कर रहा है, कोई आपको कंट्रोल कर रहा है, तो वो भी आपने नहीं होने देना है। और मोस्ट ऑफ the times देखिए जब हम एक फियर वाली एनर्जीज में आते हैं तभी हम इस कंट्रोल, इस डोमिनेंस को जो कि कोई और कर रहा होता है उसको बर्दाश्त करते रहते हैं, टॉलरेट करते रहते हैं। अब फियर कोई भी हो सकता है, fear of losing the job हो सकता है, फियर ऑफ वो हमसे नाराज़ ना हो जाएं। ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट लेवल का फियर हो सकता है जिसकी वजह से आप सामने वाले की नाजायज़ चीज़ को बर्दाश्त कर रहे हैं। और देखिए जब भी हम ऐसा कर रहे होते हैं एक टेम्परेरी चीज़ों को हम ठीक कर पाते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में हम चीज़ों को ख़राब कर रहे होते हैं, क्योंकि उस टाइम के लिए अगेन मैं कहूँगी सिचुएशन बेहतर हो जाती है, लेकिन हम सामने वाले को ये एक मैसेज दे रहे होते हैं, यस आप हमारे साथ गलत कर सकते हैं, आप हमारे साथ नाजायज़ बात कर सकते हैं, हम आप हमको कंट्रोल कर सकते हैं। और फिर उनकी यही आदत बढ़ती जाती है। एक पॉइंट आता है हम इस चीज़ को नहीं टॉलरेट कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो भले ही सामने वाले को बुरा लगे, लेकिन आपने ज़रूर अपने लिए स्टैंड लेना है in a very positive, in a very you know good manner. ज़रूरी नहीं होता कि हम गुस्से से ही सामने वाले को एक्सप्रेस करें कि हम ये चीज़ नहीं बर्दाश्त करेंगे या फिर उनका ये बिहेवियर हमारे साथ ठीक नहीं है। बहुत अपना एक काम मेंटेन करते हुए, अपनी एक पॉइस एनर्जीज़ को मेंटेन करते हुए भी हम सामने वाले को कन्वे कर सकते हैं, भाई ये हम नहीं टॉलरेट करेंगे, भले ही आपको अच्छा लगे बुरा लगे, ये बात गलत है। तो इस तरीके की एनर्जीज़ में आप इस वीक ज़रूर रहें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप बहुत एक्टिवली खुद को चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं।
आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं। अब देखिए रीज़न सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पिछला हफ्ता आपका बड़ा ही हेक्टिक था, बहुत सारी एक्टिविटीज़ में आपने खुद को इन्वॉल्व किया हुआ था, बहुत सारी चीज़ें हो रही थी और आपको लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो आराम करना बनता है। और अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए अगर हम बिना आराम करे, बिना रेस्ट करे चीज़ों को करते रहते हैं तो फिर एक टाइम आता है हम इतना थक जाते हैं कि फिर हम गिव अप कर देते हैं या फिर परेशान हो जाते हैं। मैं हमेशा आपको एग्जांपल देती हूँ, यूनिवर्स ने रात इसीलिए बनाई कि हम थोड़ा सा आराम कर पाएँ, क्योंकि अगर 24 आवर्स दिन होता ना तो सोचिए हम कितना एग्जॉस्ट हो जाते। और जब हम बहुत ओवर एग्जॉस्ट हो जाते हैं तब हमारी एक ट्रू पोटेंशियल को हम नहीं यूटिलाइज़ कर पाते हैं, ट्रू जो हमारी एक कैपेबिलिटीज़ होती हैं उनको भी नहीं हम अवेल कर पाते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, उतने एनर्जेटिक नहीं हो रहे हैं और इसलिए आप थोड़ा सा आराम कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं, वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, किसी रिट्रीट पे जाना चाह रहे हैं, किसी एक शांत वाली जगह पे आप थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं। और ये शांत वाली जगह कोई वेकेशन स्पॉट हो सकता है, कोई आपके घर के या सिटी के आउटसाइड लोकेशन हो सकती है, या अपने घर में ही आप सब लोगों को, चीज़ों को शट डाउन करके थोड़ा सा विड्रॉ करके अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, अपने लिए एक स्पेस चाह रहे हैं, फ्यूचर की प्लानिंग करना चाह रहे हैं, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं। अगेन देखिए four of swords is not a negative card, but ये बहुत ग्रेट कुछ होने की भी बात नहीं करता है। It's a neutral card जहाँ पे आप बहुत चीज़ों में अगेन नहीं खुद को इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा पॉज लेना चाह रहे हैं, थोड़ा सा जो भी कर रहे हैं उस पर रिफ्लेक्ट करना चाह रहे हैं, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं। ये भी हो सकता है कि कुछ खास आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक नहीं रह रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए लिजर्ड स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है dream the world into being. तो देखिए आपके लिए यही मैसेज है कार्ड की तरफ से कि जो भी आपकी ख्वाहिश है, जो भी आपकी डिज़ायर है, उसके लिए सबसे पहला स्टेप है कि आप ख्वाब देखें, विजन बनाएं। क्योंकि जब तक आपको यही नहीं पता कि आप चाहते क्या हैं तब तक आप उसको अचीव क्या करेंगे। एक्शन नेक्स्ट स्टेप होता है, फर्स्ट स्टेप होता है ख्वाब देखना उसी चीज़ को लेकर, फर्स्ट स्टेप होता है उसी चीज़ को लेकर विजन क्रिएट करना। अगर इसी गाइडेंस को हम प्रोफेशनल फ्रंट के लिए देखें तो हो सकता है कि आप बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं लेकिन क्लैरिटी नहीं है कि वाकई में आप क्या चाहते हैं, आपके पास विजन नहीं है, या फिर मैं कहूँगी एक बहुत वेग सा आपके माइंड में चीज़ है और आप बिना उसको क्लियरली डिफाइन करते हुए या फिर विजुलाइज करते हुए या उसके लिए विजन क्रिएट करते हुए एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट के लिए इनफैक्ट देखिए ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा पॉज करके एक विजन शायद क्रिएट करना चाह रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ सबसे पहली चीज़ बी वेरी वेरी क्लियर कि आप चाहते क्या हैं। आंखें बंद करके थोड़ा सा डे ड्रीम करें। जब आपका विजन क्रिएट हो जाए, जब आपको आपके माइंड में एक ख्वाब क्लियरली आए कि आप क्या चाहते हैं, उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना है और आप देखेंगे कि कैसे आप उसको पा रहे हैं। फिलहाल इस वीक आपने जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड ख्वाब देखने हैं, विजन क्रिएट करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू या फिर जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आप बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे थे और इसी वजह से आप बहुत कंफ्यूज हो रहे थे या फिर परेशान हो रहे थे, और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब इमोशनल नहीं होना है, सेंटिमेंटल नहीं होना है, या फिर अदरवाइज भी you know बहुत लॉजिकली इस वीक आपको लग रहा है कि भाई चीज़ों को डील करना पड़ेगा, अदरवाइज जो चाहते हैं उसको नहीं अचीव कर पाएंगे। इनफैक्ट कोई कंफ्यूजन अगर पीछे रह रही थी या फिर इस वीक भी आपके माइंड में आ रही है, उसको आप क्लियर करते हुए दिख रहे हैं। इमोशन सेंटिमेंट्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। और फिर से कहूँगी, आपका कम्युनिकेशन, कॉन्वर्सेशन, बातचीत, आइडियाज़ में एक क्लैरिटी आ रही है। इनफैक्ट बहुत ज़बरदस्त क्लैरिटी आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। कहीं किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड पावर पोजीशन अथॉरिटी को भी रिप्रेजेंट करता है। या तो आप पावर पोजीशन अथॉरिटी चाह रहे हैं या आपको मिल रही है, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी अथॉरिटेटिव फिगर को उनकी किसी चीज़ के लिए आप सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, या फिर कोई अथॉरिटेटिव फिगर आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं जो भी आप पाना चाहते हैं। ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड अगर आप ऐसी एनर्जीज में नहीं हैं तो यहाँ पे किंग ऑफ सोर्ड्स का आप लोगों के लिए यही मैसेज है कि जो भी आप पाना चाहते हैं उसको डेफिनेटली आप अचीव कर पाएंगे, लेकिन किंग ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज लानी पड़ेंगी। फिर से आपको क्लियरली बता दूं, आपने इमोशंस, फीलिंग्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। बहुत स्ट्रेटेजिकली, बहुत ज़्यादा चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करना है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the high priestess का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा पर्सनल फ्रंट में चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आप बहुत एक्टिवली किसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप परेशान हो रहे हैं या फिर कोई मसला है या कोई प्रॉब्लम है। इनफैक्ट you know इस वीक आपको ऐसे लग सकता है मुझे ना अपना मी टाइम चाहिए, मुझे सुकून चाहिए, मुझे बहुत ज़्यादा सोशलाइज नहीं करना है, मुझे बहुत ज़्यादा लोगों के साथ मिंगल नहीं करना है, मुझे अपने साथ टाइम स्पेंड करना है। अब ये टाइम स्पेंड आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप नेचर के पास टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं। अब इसका मतलब ये नहीं आप वेकेशन पे जा रहे हैं, जो भी you know अगर पार्क आपके घर के सामने है या आपके घर में है या अदरवाइज़ भी अपने ही रूम में अपनी ही जो आपकी पर्सनल स्पेस है आप उसमें अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं, थोड़ा सा जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है उस पर रिफ्लेक्ट करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप इम्पल्सिव होके कोई भी काम नहीं करना चाह रहे हैं, आप जल्दबाजी में कुछ भी नहीं करना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई चीज़ों को अच्छे से समझ लो, विजडम के साथ चीज़ों को डील करो और आपकी क्या अंतर्मन की आवाज़ कह रही है, इनर वॉइस कह रही है, शायद आप उसको भी सुनना चाह रहे हैं, उसको भी समझना चाह रहे हैं। तो देखिए रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, इनफैक्ट इसी के अराउंड आपके रीज़न्स रहेंगे, लेकिन कहीं बहुत एक सुकून आप चाहते हुए दिख रहे हैं या फिर सुकून महसूस कर रहे हैं विड्रॉ करके चीज़ों से थोड़ा सा you know back seat लेके। और हो सकता है कि जो भी आपके मन में चल रहा है, लाइफ में चल रहा है, आप सबके साथ इस वीक नहीं शेयर करना चाह रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके से एक सीक्रेसी मेंटेन करना चाह रहे हैं। और इक्का दुक्का लोगों के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि कोई आपका लव्ड वन आपको क्लियरली नहीं चीज़ों को बता रहा है, ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहा है, सीक्रेसी मेंटेन कर रहा है, ज़्यादा आपकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं और ये भी एक रीज़न हो सकता है आप चीज़ों से, लोगों से, सिचुएशन से विड्रॉ कर रहे हैं। लेकिन जो भी हो रहा हो, अगेन मैं कहूँगी आप परेशान नहीं होते हुए दिख रहे हैं, एक सेटिस्फेक्शन यही एनर्जीज आपके लिए लाती हुई दिख रही हैं, एक कंटेंटमेंट आप महसूस करना चाहते हैं या फिर ऐसा करके महसूस कर रहे हैं, एक सुकून आप चाह रहे हैं और महसूस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मॉथ स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सरेंडर नाउ। तो बहुत ही क्लियर मैसेज है कि आप अपना कर्म करें, आप एक्शन करें, लेकिन आउटकम आप यूनिवर्स पे सरेंडर कर दें। और जब हम ऐसी एनर्जीज में रहते हैं, एक बहुत ज़बरदस्त फेथ जिन भी गॉड को मानते हैं उन पे रखते हैं, सरेंडर मोड में रहते हैं, यकीन मानिए बहुत ज़बरदस्त एक सुकून होता है जिसका कोई मुकाबला नहीं है। तो यहाँ पर आपके लिए गाइडेंस भी यही है और पर्सनल फ्रंट में किसी लेवल पे आप इसी चीज़ को अप्लाई भी करते हुए दिख रहे हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में देखिए जब तक क्लैरिटी ला रहे हैं तब तक ठीक है, लेकिन किसी भी चीज़ को लेकर आपको लगे कि आप थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग हो रहे हैं या ओवर रिजिड हो रहे हैं, तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें।
कर्म करें, फिर से मैं कहूँगी, लेकिन आप आउटकम यूनिवर्स को सरेंडर करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन या फिर ब्राइट कलर्स आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप ज़्यादा क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं लोगों को लेकर, सिचुएशन को लेकर या किसी भी चीज़ को लेकर, या फिर कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में उनकी ऐसी एनर्जीज़ हैं। आप देखिए अगर किसी इंसान की हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इस वीक आप उनको थोड़ा सा अवॉइड करें, या मैं कहूँगी जितना अवॉइड कर सकते हैं उतना अवॉइड करें, ज़्यादा उनके साथ इंटरैक्ट ना करें, ज़्यादा उनके साथ बातचीत ना करें। और अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए हो सकता है कि आप बहुत लॉजिकल हो रहे हैं, बहुत माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, which is a very very good thing specifically professional front में। लेकिन जब हम ओवर लॉजिकल होते हैं ना तो हम ज़्यादा क्रिटिकल जजमेंटल हो जाते हैं खुद को लेकर, जो भी काम हम कर रहे हैं उसको लेकर, और फिर हम खुद ही को परेशान करते हैं क्योंकि हमें हर चीज़ गलत दिखनी शुरू हो जाती है। हम कहीं एक मॉडरेट तरीके से या फिर एक रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को नहीं देख पाते हैं। तो इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखें। आपका कम्युनिकेशन, कॉन्वर्सेशन काफ़ी क्लियर होता हुआ दिख रहा है, लेकिन इन द प्रोसेस आपको लगे कि आप बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, थोड़ा सा टॉन्टिंग वे में बात कर रहे हैं अपने कोलीग्स, कोवर्कर्स या फिर जो भी लोग आपके लिए आपके साथ काम करते हैं, तो इस चीज़ को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। ये सोर्ड का कार्ड है, कार्ड है तो छोटे मोटे चैलेंजेस, इश्यूज भी रह सकते हैं। और अगर फिर से मैं कहूँगी आप लॉजिकली, आप माइंड से चीज़ों को डील करेंगे, इमोशंस को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे, तो इन चैलेंजेस को आप ओवरकम कर पाएंगे। लेकिन फिर से मैं कहूँगी अगर आप ओवर लॉजिकल हो गए तो फिर क्रिटिकल हो सकते हैं और इस सिनेरियो में भी आप खुद को परेशान करेंगे। मॉडरेट तरीके से हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हुए आप इस वीक चीज़ों को डील करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा एस्केपिज्म वाली एनर्जीज में रह रहे हैं, आप किसी भी चीज़ को अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि भाई अ, मुझे ना किसी भी जो भी चीज़ मुझे स्पेसिफिकली परेशान कर रही है उसके साथ उलझना नहीं है, उसके साथ कोई पंगा नहीं लेना है। इनफैक्ट कोई मसला भी है ना तो आप अवॉइड करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए क्या होता है ना, ये चीज़ हमें एक टेम्पररी गेन देती है या फिर टेम्परेरीली चीज़ें ठीक हो जाती हैं, क्योंकि उस टाइम हमने अवॉइड कर दिया, हमें वो चीज़ ने बॉदर नहीं किया, लेकिन बैक एंड पे वो चीज़ हमें परेशान भी करती रहती है और वो चीज़ बढ़ती रहती है।
इंग्लिश में एक कहावत है, a stitch in time saves nine. तो जो भी इशू मसला हो उसी टाइम जब हम उसको डील कर लेते हैं, रिजॉल्व कर लेते हैं, वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन जब हम उसे अवॉइड करते हैं तो फिर अगेन मैं कहूँगी बैक एंड में वो बढ़ता रहता है। एक दिन आता है वो इतना बड़ा हो जाता है कि चाह कर भी हम उसे अवॉइड नहीं कर पाते हैं और फिर उसको सॉल्व करना, डील करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो किसी भी प्रॉब्लम से, सिचुएशन से भागे ना, उसको फेस करें। थोड़े से मैनिपुलेटिव आप हो सकते हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर, कर सकते हैं, which is again not a bad thing till the time आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं। ज़रा सा भी आपको लगे कि आपके इंटेंशन, मोटिव ठीक नहीं है, इस चीज़ को भी चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ये कार्ड चीटिंग की भी बात करता है। तो हो सकता है कि आपके पर्सनल फ्रेंड में कोई इंसान है जो ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। इस सिनेरियो में आपने पॉज करके थोड़ा सा एनालाइज करना है कि भाई उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स ठीक हैं। अगर ऐसा है तो कोई बात नहीं। कितनी बारी जो हमारे वेल विशर्स होते हैं वो हमें मैनिपुलेट करते हैं हमारे ही भले के लिए। और फिर से कहूँगी इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ज़रा सा भी आपको लगे कि भाई इनके इंटेंशंस ठीक नहीं हैं, मोटिव ठीक नहीं है, तो आप कॉशियस हों, कॉन्शियस हों। एंड ओवरऑल भी देखिए, जब भी, भी ये कार्ड आता है तो हमें थोड़ा सा अलर्ट होके चीज़ों को डील करना है, अवेयर होके चीज़ों को डील करना है, कॉशियस रहना है, ब्लाइंड ट्रस्ट किसी पे भी नहीं करना है। हर एक की बात लिटरली हमें नहीं लेनी है, हमने अपना माइंड भी यूज़ करना है। That doesn't mean कि हम हर इंसान को डाउट कर रहे हैं, बट ये जिस पे डाउट हो रहा है उसको फिर अच्छे से हमने समझना है। उसको हमने ये नहीं कहना अरे भाई क्या पता हमारे माइंड का थॉट हो, शायद हमें ऐसा लग रहा है। अगेन अगर थोड़ा सा भी किसी पे डाउट हो रहा है तो अलर्ट हो जाएं, कॉशियस हो जाएं और बहुत ही you know इन्हीं एनर्जीज़ के साथ उनके साथ डीलिंग करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हॉक स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be let spirit be your guide. तो जो भी चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है, जो भी चीज़ को लेकर आप श्योर नहीं हो रहे हैं, आप अपने गाइड गाइडिंग एंजल से कनेक्ट करें। देखिए जो हमारे गाइडिंग एंजल्स होते हैं ना, वो हर वक्त तत्पर रहते हैं, यानी कि बहुत विलिंग रहते हैं हमें हेल्प करने के लिए, हमें गाइड करने के लिए। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स ना हम उनके साथ कनेक्शन ही नहीं बनाते हैं। हम अपनी उलझनों में इतने उलझ जाते हैं, हम इतना ज़्यादा अपनी परेशानी को लेकर और परेशान होना शुरू कर देते हैं कि हम भूल जाते हैं कि हमारे गाइडिंग एंजल्स तो हमसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम कैसे कनेक्ट करें? सिर्फ जब आप एक इंटेंट डालते हैं, यूनिवर्स को ये मैसेज देते हैं, या फिर अपने गाइडिंग एंजल से मन ही मन बात करते हैं और उनको बोलते हैं प्लीज़ गाइड मी, मतलब जो भी अपना इशू है उनसे कहते हैं बिना बियॉन्ड द पॉइंट परेशान हुए, बिना एंग्शियस और रेस्टलेस हुए। I know जब ऐसी एनर्जीज होती हैं तो हम नहीं इसमें से अपने आप को निकाल पाते हैं या इनको परे रख के नहीं एंजल से बात कर पाते हैं, बट ट्राई करें। और अगर थोड़ा बहुत ऐसी एनर्जीज भी हैं कोई बात नहीं, मन में एक बहुत क्लियर इंटेंट डालें और अपने गाइडिंग एंजल से बात करें और उनको बोलें कि रास्ता दिखाएं। उसके बाद आपको साइंस दिखेंगे। अब ये साइंस किसी भी फॉर्म में दिख सकते हैं, किसी बैनर पे आपको कोई मैसेज दिख सकता है, आप कोई बुक पढ़ रहे हैं उसमें कोई एक लाइन एकदम से आपको टच कर सकती है, आपको ऐसा लग सकता है अरे ये तो मेरी ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन है या फिर यही आंसर मुझे चाहिए था। कोई नेटफ्लिक्स पे सीरीज़ देख रहे हैं या फिर टीवी में कोई प्रोग्राम, कोई भी चीज़ देख रहे हैं, कोई डायलॉग आपको एकदम से हिट करता है और आपको लगता है यस ये शायद मेरी समस्या का एक हल है। तो इस तरीके से जब आप साइंस देखेंगे तो आप देखेंगे कि गाइडिंग एंजल्स कितने क्लियर आपको साइंस दे रहे हैं कि कैसे आप उस चीज़ को डील कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से बेज एंड ब्राउन कलर्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।